तो दोस्तों, आज हम बनाएंगे मूली का बहुत ही स्वादिष्ट, बहुत ही क्रिस्पी, बहुत ही बढ़िया नाश्ता। यकीन मानिए दोस्तों, एक बार बना लेंगे ना तो आप बार बार बनाना चाहेंगे। किसी को भी पता नहीं चलेगा दोस्तों कि ये mooli ka nasta है, अगर आप किसी को बनाकर खिलाएंगे तो। तो चलिए दोस्तों, हम बनाते हैं इस नाश्ते को। इसके लिए हमने तीन मूली को अच्छे से धुल करके छील लिया हुआ है और इसे हम कद्दूकस कर लेंगे। तो दोस्तों, आप कोई भी कद्दूकस से इसे कद्दूकस कर सकते हैं। तो चलिए इसे कद्दूकस कर लेते हैं। तो दोस्तों, आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर हमारी वीडियो आपको थोड़ी सी भी पसंद है दोस्तों तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा और प्यारा सा कमेंट ज़रूर करिएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो चलिए, हमने कद्दूकस कर लिया हुआ है। पैन में दो चम्मच तेल डाला है, आधा चम्मच कलौंजी डाली है और आधा चम्मच जीरा डाला है और इसे थोड़ा सा क्रैकल होने देंगे। उसके बाद डालेंगे दो हरी मिर्च को हमने बारीक काट करके लिया था, एक इंच अदरक को हमने कूट कर लिया था। इसे भी थोड़ा सा भून लेंगे कुछ सेकंड के लिए। उसके बाद इस कद्दूकस किए हुए मूली को डालेंगे और इसे एक से दो मिनट के लिए हम भूनेंगे ताकि मूली सॉफ्ट हो जाए। तो देख सकते हैं दोस्तों, नमक डाल देते हैं स्वाद के अनुसार। इस तरीके से मूली थोड़ा जल्दी सॉफ्ट हो जाएगी नमक के वजह से। और अच्छे से मूली को मिक्स कर लेते हैं नमक में। तो देख सकते हैं दोस्तों, इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर, आधा चम्मच अजवाइन डालेंगे, आधा चम्मच डालेंगे हम धनिया पाउडर और एक चौथाई चम्मच हमने काली मिर्च का पाउडर डाला है और आधा कटोरी हम इसमें हरी धनिया के पत्ती डालेंगे। इसका फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आता है इसमें। तो अब हम इसमें एक कप पानी डालेंगे और पानी में हम उबाल आने देंगे। आधा चम्मच डालेंगे चिली फ्लेक्स। आप अपने तीखा के अकॉर्डिंग कर सकते हैं, चिली फ्लेक्स नहीं भी डालेंगे तो भी चलेगा। और पानी में जैसे उबाल आ जाए तो एक आ, कप हम चावल का आटा लेंगे। जिस कप से हमने पानी डाला था ना दोस्तों, उसी कप से हम चावल का आटा भी लिए थे। नाप करके हमने एक कटोरी में रख दिया था। और जैसे ही चावल का आटा डालेंगे, फ्लेम को हम लो कर देंगे और मिक्स जब हम करने लगेंगे अच्छे से, उसके बाद फ्लेम को ऑफ कर देंगे। तो ये देखिए दोस्तों, ये बंधने लगा है, देख सकते हैं ना, इसका मतलब ये हो चुका है। चलिए थाली में हमने तेल ग्रीस कर लिया हुआ है, उसको इसी में फैला लेते हैं अच्छे से। अगर आपके पास आ, केक टिन हो तो उसमें भी आप इसे अच्छे से फैला सकते हैं। जो चौकोर होता है ना ट्रे, ट्रे में भी आप इसे फैला सकते हैं। फिलहाल मैं इसको थाली में ही अच्छे से सेट कर ली हूँ। दो तीन मिनट के बाद ये ठंडा हो गए। सर्दियों का मौसम है तो जल्दी ही ठंडा हो जाते हैं। तो चलिए इसकी हम शेप दे देते हैं। तो चाकू में लगेगा दोस्तों, तो थोड़ा सा तेल लगा लीजिएगा चाकू में। तो चलिए इस तरीके से हम ट्रायंगल शेप देते हैं इसको। आप अपने मनपसंद से बना सकते हैं, चाहे तो इसकी पूड़ियाँ भी आप बना सकते हैं या जैसा आपको जी चाहे वैसा आप इसका शेप दे सकते हैं। तो कुछ इस तरीके से हम इसको शेप दे देते हैं।
और बहुत ही बढ़िया ये नाश्ता लगता है खाने में दोस्तों। ये देखिए कितना बढ़िया हुए है। थोड़ा सा हाथ से इसको और अच्छे से शेप दे देते हैं। देख सकते हैं ना, बहुत ही बढ़िया बनकर तैयार हो गया है। तो चलिए दोस्तों, हमने सारे नाश्ते को बना लिया हुआ है। तेल गरम है, चलिए इसे फ्राई कर लेते हैं। तो मीडियम फ्लेम पे इसे फ्राई करेंगे दोस्तों। ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनते हैं, खाने में बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार लगते हैं दोस्तों। तो इन सर्दियों में आप ज़रूर बनाइएगा, क्योंकि मूली तो बहुत ही ज़्यादा मिल रहा है और बहुत ही सस्ते में भी। तो चलिए इसे एक साइड जब ये फ्राई हो जाए उसके बाद ही पलटेंगे दोस्तों, डालते डालते हम इसे नहीं पलटेंगे। और इसे उलटते पलटते हुए अच्छे से गोल्डन कलर आने तक इसे हम फ्राई करेंगे। तो देख सकते हैं दोस्तों, ये फ्राई हो चुके हैं, इसका कलर बहुत ही बढ़िया आया है। तो चलिए निकाल लेते हैं और उसके बाद हम आपको दिखाएंगे कि ये नाश्ता कैसा बना है। तो ये नाश्ता बच्चों से लेकर बड़ों तक को बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है। तो देख सकते हैं दोस्तों, ये हमारा बहुत ही स्वादिष्ट नाश्ता बनकर तैयार हो गया है। बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार बना है दोस्तों। तो ये देखिए कितना बढ़िया बनके तैयार हो गया है। तो आप इसे एंजॉय करिए दोस्तों। धन्यवाद, फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ।